सन्मानिये देवेंद्र फर्णनेवीज जी ने कुछ मुझ पर आरोप लगाये थे और उसका कल ही मैंने खुलासा किया ते कुछ अधिक जानकारी मैं देना चाहता हूं जो देवेंद्र जी ने कहा कि आपके मंत्री रहते हुए सलीम पटेल के बारे में आपको जानकारी थी के नहीं 2005 में मैं मंत्री पत्पे नहीं था एक आरर पाटिल जी के साथ उनकी वीडियो वाइरल हुई थी ये सवाल आपने खड़ा किया हमने मुनीरा से संपत्ती लेने के बाद सलीम पटेल की वीडियो वाइरल हुई थी और सलीम पटेल ने उन सारे अकबार और चैनलों पे जिन लोगों ने दाउद से उसका कनेक्शन वताया था उन पे डिफेमेशन सूट फाइल किया था और पांच मही में पहले मैंने जानकरी लिए सनीव पटेल का देहांत हो गया और सलीम पटेल ये मुनीरा का पावरफ अटर्मी था सरदार वली खान के बारे में उन्होंने कहा कि सजायाफसा मुझरिम से आपने कोई लेंदेन किया है दो हजार पांच में वो कन्विक्टिड नहीं था जो वाच्मेन वहां पे था उनका लड़का था तीन सो मिटर पे साध बारा पे उसने अपना नाम चड़ा लिया था रेक्टिफिकेशन करने के लिए कोई कागज वो हमने उनको पैसा दिया था यह सच्चा ही है लिकिन देवेंद्र जी ने हमें जो लड़ाई में लड़ रहा था यह लड़ रहा हूं जो एंसीबी में निर्दोस लोगों को फसाने का हजारो करोड की उगाही करने का कहीं न कहीं देवेंद्र जी उसको डायवर्ट करने का प्रयास कर रहे हैं और सिर्फ डायवर्ट करने का नहीं उस अधिकारी को बचाने का प्रयास हो रहा है क्योंकि देवेंद्र जी के उस अधिकारी के पुराने संबन है 2008 में कोई अधिकारी नौकरी पे आता है और 14 साल से मुम्बई शहर छोड़ता नहीं इसके पीछे क्या राज है देवेंद्र जी अवरो को कह रहे हैं कि अंडर वर कलेक्शन के लोग हैं ये लेकिन देवेंद्र जी हम आपसे पूछना चाहते हैं कि सारे अंडर वर्ड के लोग जो अंडर वर्ड कनेक्टेड लोग हैं जो बड़े बड़े क्रीमनल हैं आपने मुख्य मंत्री रहते हुए उन्हें सभी लोगों को जो सरकारी कमिशन है सरकारी बोर्ड है उसका अध्यक्ष्य क्यों बनाया मुंत्ना यादो नाम का एक विक्ति जो नाकपुर का खुखायत गुंडा है जिस पे हत्या से लेके सभी तरह के मामले दर्ज हैं जो आपका राजनेति सारे भय पैदा करने वाला आपका साथी है उस मुन्ना यादो को आपने कंस्ट्रेक्शन वर्ड कर बोर्ड का अध्यक्ष बनाया था कि नहीं क्या आपकी गंगा में मुन्ना यादो नहा के पवित्र हो गया था आपने हैदर आजम नाम के एक आपके नेता को मौला ना आजाद फाइनांस कार्पोरेशन का अध्यक्ष बनाया था कि नहीं क्या हैदर आजम मंगला देश के लोगों को मुंबई में बसाने का काम नहीं करता है क्या हैदर आजम की दुसरी पत्नी जो बंगला देशी है जिसकी जाँच मलाड पुलिस टेशन ने सुरू की 24 फरगना पुलिस थाने में कागज भेजे गए बंगल पुलिस ने भेजा कि ये जो भी बस सेटिफिक्रिट है जो भी कागजाद है ये फरजी है और मलाड पुलिस टेशन जब मुकदमा दर्ज कर रही थी थे मुख्य मंतरी के कारेले से फोन करके आपने वो मामला दबाने का काम किया के नहीं क्या आपके इसारे पे पूरे महराष्ट में उगाही का काम हो रहा था के नहीं मामला मुंबई का हो बिल्डरों के जमीनों का जगड़ा हो मामला थाना में जाके कंप्लेंड करके दर्ज करके वसूली की जाती थी के नहीं जमीन मालकों को पकड़ के लाते थे और सारी जमीने अपने नाम पे लिखा लिए जाती थी ये सच है के नहीं क्या आपके कारेकाल में विदेश से लोगों को फोन आते थे कुखायद गुंडे फोन करते थे और पुलीस वाले मामला सेटल कर देते थे के नहीं लेकिन समसे गंभीर आरोप में लगा रहा हूं देमेंद्र जी आप पे कि जब आठ नमंबर 2016 को नोड़ बंदी हुई मोदी जी ने कहा कि नोड़ बंदी इसलिए किया जा रहा है आतंगवत खत्म होगा काला धन खत्म होगा और एक बात मोदी जी ने कही थी कि बड़े पैमाने पे जाली नोड़ है उसे खतम करने के लिए हम नोड़ बंदी का काम कर रहे है जब नोटबंदी हो गई पुरे देश में जाली नोट चाहे पंजाब हो दो हजार के पांसो के जाली नोट पकड़े जाने लगे मद्धे परदेश में जाली नोट पकड़े जाने लगे तामिलनाडू में जाली नोट पकड़े जाने लगे लेकिन चापे मारी की जिसमें 14 करोड 56 लाख रुपे के जाली नोट पकड़े गए और उस मामले को रफा दफा करने के लिए देवेंद्र जी ने उसमें मदद करने का काम किया 56 लाख रुपे बीकेसी में 8 अक्तुबर 2017 साथियो जाली नोट का नेक्सिस ISI पाकिस्तान दाहूद वाया बंगला देश यह पूरी जाली नोट इस देश में खैलाई जाती है आठ अक्तुबर के जापय मारी में 14 करोड 56 लाग पकड़े गए मुंबई में एक ग्रिफ्तारी हुई पूरा में एक जो ग्रिफ्तारी हुई इमरान आलम शेक पूरा में ग्रिफ्तारी हुई रियाज शेक और एक नई मुंबई में भी उसमें ग्रिफ्तारी हुई थी लेकिन 14 करोड की 56 लाग की जफ्ती को आठ लाग असी हजार रुपे बताकर मामला दबाया गया पाकिस्तान की जाली नोट भारत में चले मामला दर्ज हो और उसमें कुछ दिनों में जमानत हो जाती है मामला एन ये को नहीं दिया जाता नोट कहां से आ रही थी उसके अन्तिम जाँच कभी आगे नहीं बढ़ती क्यूंकि जो लोग ये सब जाली नोट का रेकेट चला रहे थे उन्हें कहीं न कहीं तातकालिन सरकार का संरक्षन था कहानी बनाई गई कि वो तो कॉंग्रेस का नेता है इस शहर में कभी भी वो कॉंग्रेस का नेता नहीं रहा खेल था कि पकड़ा जाये तो कॉंग्रेस पर बिल फाड़ दो और जो आलम शेक था इमरान आलम शेक ये माइनोरिटी कमिशन छे महने के बाद जिसको हाजी अरफाज शेक को चेर्मिन मनाया गया उसका ये छोटा भाई हाजी अरफाज शेक जिसे देवेंद्र जी ने दल बदल करा के हल संख्यक आयोक महराज का चेर्मिन मनाया था उसका ये छोटा भाई है देवेंद्र जी आप मुन्ना याद्मिन को चेर्मिन मनाते हैं खुखायत गुंडे को पंगला देशियों को इस शहर के अंदर आबाद करता है उसको आप माइनर्टी मौलाना आजाद फाइनांस कार्पोरेशन का चेर्मिन बनाते हैं और जो जाली नोट का रेकेट चलाता है कहीं छोटे मोटे कोई काट शाप लेकि कॉंग्रेस का नेता बना देता है रहता है किसी और पार्टी में काम आपके लिए करता है और बाद में आप उसे महरास के अल्ब संख्यक आयोगपत का अध्यक्ज बनाते हो पूरी तरह से आपने राजनीती का क्रिमिनलाइजेशन किया हम आप से पूछना चाते हैं कि रियाज भाटी कौन है 29 अक्तोबर को सहार एरपोर्ट पे जाली पास्पोर्ट के साथ पकड़ा गया जिसके उपर दाओद इबराहीम सारे ग्याइंग के लोगों के साथ संबंद की सारी खबरे अकबारों में थी पूरा शहर जानता था कि रियाज भाटी कौन है डबल पास्पोर्ट के साथ कोई व्यक्ति पकड़ लिया जाये और दो दिन में छूड़ जाता है इसके पीछे क्या खेलता रियाज भाटी लगातार आपके साथ सभी कारेकरमों में क्यों नजर आता था देश के परधान मंत्री के अरोफ नहीं लगाना चाहते लेकिन देशकी परधान मंत्री में अगर कोई जाता है तो उसके लिए पूरी तरह से स्कैनिंग किये बिना किसी भी वेक्ति को पास नहीं इशू होता प्रधान मंत्री शहर में आये और रियाज भाटी ने उनके साथ भी तस्वीरे की चवाई क्या ऐसा कारण था बिना इस कूटनी के रियाज भाटी प्रधान मंत्री तक पहुँच गया देवेंद्र जी आप मुख्य मंत्री रहते हुए इस महराष्ट में आपने सारे क्रिम्नल लोगों को सरकारी पदो पर बिठाया जाली नोट का नेक्सेज आपने चलवाया आपने थाना में कमिशनर बैठा के कंप्लेंट पूरे महराष्ट की करा के उगाई का दंदा करवाया और विदेश से खुखाये गुंडे फोन करके सेटेल्मेंट पुलीस वाले करते थे और यह सारा खेल आपके आशिरवास से महराष्ट में चल रहा था कि आज तो इतना बता रहा हूं आगे और बहुत सारी काली करतूते देवेंद्र जी के हैं मैं लोगों के सामने रखने रहा हूँ लियाज भाटी उनके साथ क्यों घूमता है दो पासपोर्ट के साथ अगर कोई अंडर वर्ड का आरूपी एरपोर्ट पे डिटेन हो जाए तो दो दिन में कैसे छूट जाता है परधान मंत्री के कारेकरम में वी आएपी के पास कैसे बन जाते हैं जाली नोट का नेक्सिस चलता है जमानत हो जाती है पैसे कहां से आये कहां से उसका क्यों नहीं इन्वेस्टिक्जन किया जाता क्या है क्या है राजम की बीवी का बंगला देश का मामला पुली स्टेशन में दर्ज है के नहीं क्या मुन्ना यादो ये खुखायत गुंडा है के नहीं हम तो सवाल देवेंद्री जी से पूछना चाहते हैं इसका जवाब आप दें अगर यह जूट है तो बताएं कि नमा मुन्ना यादों पर मुकदमें हैं जाली नोट का मामला डियाराई का है जो एजनसिया केंद्र की काम करती है उनसे हम सवाल खड़ा कर रहे हैं कि इसको फिर से देखो जाली नोट का नेक्सस पाकिस्तान से कैसे लिंक है ये भी देखना पड़ेगा जब 14 करोड 56 लाग पकड़े गए जाली नोट का मामला था तो क्या ऐसा हो गया कि जमानत हो गई तुरंग क्या ऐसा था कि जांच आगे नहीं बढ़ी और जिसको पकड़ा था उसके भाई को आपने अलप संख्या का आयो का अधिक्स क्यों बनाया और यह योगा योग है कि उस समय भी उस केस का जो इंचाज था वो भी समीर दाउद वानखेड़े ही था जी ते डियाराई मदे ही केस जाली होती यह मामला डियाराई में हुआ था और मैं आपको बता दूँ कि जो 14 साल से वानकेड़े साहब जो मुंबई में लगातार पोस्टिंग रहे उनकी पोस्टिंग ज्वाइन कमिशनर इंटिलिजन्स रेवनू की एक जुलाई 17 को हुई और उस समय उनके ही पास यह डिपार्टमेंट था यह छापे मारी या जो भी कारवाई हुई थी डियाराई नीची थी और केस को हलका करने के लिए यही अधिकारी के जरिये देवेंदर जी ने सारी मदद की थी हाजी अर्फात के भाई का मामला रफादफा करवाया था यह कोइंसिडन हो सकता है लेकिन एक ही अधिकारी जिसके उपर गंभीर मामले चल रहे हैं दो-दो एसाइटी जांच कर रही है विजिलेंस की जांच हो रही है और उससे ध्यान वटकाने का खेल कहीं तो नहीं यह भी सवाल खरेवाई जो मैं पूछना चाहता हूं कि किसी भी परधान मंत्री के कारेक्रम में पहुंचने के लिए पूरी तरह से स्टेट की इंट्रिजन्स एजेंसिया केंद्र की इंट्रिजन्स एजेंसिया उस वेक्ति का पूरा स्कूटनी करती है अगर जिसके उपर लगातार दाओद इबराहिम के संपर के मामले रहे हो और वो सीधे परधान मंत्री तक पहुंच जाए तो कहीं न कहीं उसे किसी ना किसी का आसिरवाद था जिसके कारण उस कारेक्रम के भीतर तक वो गया दाओद इबराहिम का आदमी रियाज भाटी है आज फरार है थाना में जितनी उगाई हो रही थी उसका भी वो कहीं न कहीं एक उगाई के कारेक्रम का हिस्सा था बहुत सारे मुकद में खुले हैं जिसमें रियाज भाटी आज फरार है हमारे साथ कोई फोटो नहीं आरती जनता पार्टी के नेताओं के साथ फोटो है त्याचा बाप्तित का इतापास शुरू है त्याचे वर में भास करू इछित नहीं अगर इस तरह से चीजे करूंगा तो लोग कहेंगे कि नहीं मुलीक लोगों को पसा रहे है कि बता रहे हैं देखते हैं कितनी इमानदरी से चीजें फिर शुरू होती है रियाज भाटी को लेके देखते हैं क्या सफाई आती है मैं देखे आइसा है रियाज भाटी किसके साथ तस्वीर उतार रहा है यह सवाल नहीं है सवाल यह है कि दो पासपोर्ट के साथ अगर कोई एरपोर्ट पे क्रिमिनल पकड़ लिया जाए तो दो दिन में कैसे सुट जाता है सवाल यह है कि परधान मंत्री के कारेकरम में कैसे एक्सेस मिल जाती है तस्वीरे किसी के शादी में किसने उतार ली में यह नहीं कहतना चाहता किसी नेता के साथ उसकी तस्वीर है ये आरोप मेरा नहीं मेरा आरोप है कि दो पासपोर्ट जाली पासपोर्ट के साथ मुंबई एरपोर्ट पे पकड़ा गया एक कुकायद गुंडा दो दिन में जमानत हो गई एक कुकायद गुंडा जिसके उपर लगातार आरोप थे परधान मंतरी के कारिकरम के भीतर जो वी आई पी का पूरा अरेंजमेंट था उसमें कैसे पहुँचा पूरी तरह से देवेंदर जी का संडरक्षन उसको था में फोटो चा बाप्तित आरोप लावत नहीं बोगस पासपोर्ट चा जो केस है दोन दिवसर्ट कसा त्याला सोडने ताला पंत्रप्रधान यांचा सोबद इसकुटनी केले शिवाए कुनाला जाने ची परवनगी नस्ते ये त्यानला एक्सेस देनें आगे कौन होता है ये माजे प्रश्टा जाने जीवनद लोकां चे वर फोटो लोका काड़ता है मुनना यादो है साजके समीती वर अद्धिक्ष होते के नहीं हाजी अरफात माइनियोटी कमिशन चा चेर्मेन होता के नहीं आजम हैदर है मौला ना आजात फाइनेंस कारपोरेशन चे चेर्मेन होते के नहीं एका पदावर निम्नुक करत अस्ताना पुलीशन कड़ून रिपोर्ट मांगावने ये ते के नहीं थे शगला अस्ताना त्यानला संरक्षन देने साथी इनाम देने साथी या तीगनला ब क्या आज दावल्या लिए त्यानला नंतर पक्षांतर करून कि अल संख्यक आयोक्सा अध्यक्स करने ताला मंजे हे लोक का यांचे साथी कामकरत होती ही या चातुन निश्चेत होते मामला हुआ है क्या यह प्रतीत होता है कि वसूली ड्रक्स मामला था क्योंकि इसमें बहुत सारे वाट्सप चैट जो सामने आए और लोगों के केपी गोसावी और प्रभाकर सैल के इसमें चैट में बस नजर आ रहा है कि पहले से टार्गेट दिये गए थे कुछ चेहरे प तीन तारीक की रात में जो डी जी प्रधान साहब हैं उन्होंने मीडिया के सामने कहा कि भारत के इतिहास में पहली बार मिट सी ऑपरेशन हम लोगों नहीं किया एक क्रूस पे छापे मारी हुई पंदरा दिन से हम तैयारी कर रहे थे और इस तरह की बाते कही गई सारे देश में उसको लेके खबरे चलने लेगी लेकिन हमने पहले छे तारीक को सवाल केपी गोसावी और मनीश भानुसाली पे उठाए थे हमने पहले कहा था कि उगाही का मामला है वाट्शब चैट के जरिये जो प्रभाकर कह रहा है कि कुछ लोगों के प्री डिसाइड़ फोटो बाटे गए थे उन्हीं को पकड़ना छाए यह सारा उनके कनवरजेशन में है अगर ब्रेट शिप पर डाली गई तो क्रूज को विना परमिशन सेल करने की परमिशन कंवे अ क्यों अ कुछ उस्थ में पूरी तरह से तलासी क्यों नहीं लेगी क्यों टर्मिनस से ही लोगों को डिटेंड कर लिया गया ज्यों कि किसके कहने पे वहां तक लाया गया आरियन खान के घर वालों से 25 करोड की मांग क्यूं की गई डिसकाउंटेड रेट 18 करोड में डील क्यूं हुई 50 लाग रुपे उठाई क्यूं गई यह सारे सवाल हैं दोनों SIT के सामने सारे बयान है CCTV फुटेज है CDR होगा electronic evidence भी उसमें है लेकिन कहीं न कहीं लोगों को डराये जा रहा है कि आपने पैसा दिया आप भी मुकदमे बाजी में फस जाओगे मैं आज फिर कहता हूँ कि ransom मांगने वाला गुनेगार होता है अपने बच्चों को बचाने के लिए फिरोती देने वाला कभी भी गुनेगार नहीं मैं उनको फिर कहता हूँ कि डरो मत आप विक्टिम है आप गुनेगार नहीं डराने से आप दरेंगे तो इस शहर में इसी तरह का वही का काम चलते रहेगा सबीर भांखिडे के एंस जो एलिगेशन है वो NCB के विजिलन स्टीम इंवेस्टिकेट कर रहे है यूशली पीपल गो पॉर असेंट्रल एजनसी विच इस जो कि में एजनसी का पार नहीं हुए आदमी एजनसी के ही ओपर है और NCB ही इमके खिलाब इंपर रहे है मैं फिर बोल रहा हूं कि 26 मामलोग को हमने पत्र लिखा है कि यह जाली मामले है NCB एक और्गनाइजेशन है उनके भीतर भी जांच करने का उनका अधिकार है काम है लेकिन अगर इस शहर में किटनाप करके उगाही का काम चल रहा हो लगातार मुंबई पुलीस को कंप्लेंट मिल रही है तो पेरलेली चार अधिकारियों की कमेटी उसकी जांच कर रही है और निश्यत रुप से जो सच्चाई होगी वही लॉजिकल एंड तक जाएगा अगर निश्यत रुप से जब मैं कुछ कहता हूं तो मेरी भी जम्मिदारी बनती है कि मैं ग्रह विबाग को इसकी जानकरी दूँ निश्यत रूप से मैं ग्रह विबाग को जानकरी दूँगा देविंदरी जी बोल रहे हैं कि आपको CBI पीछे लगेगी कुछ ट्वीटर में लिख रहे हैं कि नौम मलिक आपका जेल इंतेजार कर रहा है अगर गुना किया होगा तो हम जेल जाएंगे लेकिन पावडर के पैसे से अगर अल्बम बनता है तो इसकी भी जांच होनी चाहिए ऐसे अगर जाएंगे तो हम जेल जाले जाएंगे तो हम जेल जाएंगे लिख्यार के कालन रहे हैं मैं देखिए ऐसा है मैं महिलाओं के बारे में कुछ बोलना नहीं चाहता मैं अपना काम करती हैं मुझ पे कितनी भी उंगली उठाए मैं किसी महिला को जवाब देना नहीं चाहता मेरे दामात का क्या मामला है एंडी पीएस के इस्पेशल कोड ने बेल आउडर में इस परस्ट रूप से लिखा है काला पैसे का मुझ पर आरोप लगा रही है काला पैसे का बेनामी संपत्ति की ही बात है तो किस लोग आदमी के नाम पे 200 करोड का फ्लैट है बीकिसी में कौन फ्लैट लेकर किसके नाम पे रह रहा है काला धन यह नामी संपत्ति का ही अगर शौक है ठीक है सुरू करिए हम तो पूरी तरह से तैयार हैं कि आपका एडी सीबियाई एनाइए जो भी मेरी जांच करा नहीं कराईए तेकिन जो कागज मैं दूंगा उसकी भी जांच होगी यह भी मुझे आस्वासन दें मैं आज सरकार की तरफ से परवक्ता के नाते नहीं बोल रहा हूं मेरी लडाई ना इंसाफी लोगों को बे गुनाहों को जेल में डालना उगाही का मामला इसको लेखे सरकारी बात आगे करेंगे धन्यवाद अगर सारी चीजे मैं कहूंगा तो यह इस्टबलिस करने की कोशिज करेंगे कि मंतरी बोल रहा था और यह प्रजुडिस होके हम लोगों को फसाय जा रहा है तो कुछ चीजें अगर पुलीस विभाग में जांच के दाएरे में है तो मुझे लगता उससे ज्यादा बोलना ठीक नहीं तो साथ वर्ष होता प्रोवेशन प्रेड तो नहीं साथ वर्ष होता ठीक है नंतर चीजे शाथ वर्ष है वर्माजह आक्षेप नहीं परना अथा नंतर चेज साथ वर्ष्या मुझे रहा मेरे खिलाब मुकदमों की बाड़ आ गई है अलग अलग फोरम पे जाके मेरे खिलाब को शिकायद कर रहे हैं ठीक हर वेक्ति को इस देश में शिकायद करने का अधिकार है कोई कहता है कि नमम मलिक पे अट्रोसिटी लगा दो मैंने कोई ऐसे बात अपत्ति जनक नहीं की कि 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 जाती को लेके अपत्ति जनक मैंने बात की हो फर्जी सर्टिफिकेट फर्जी वाड़े का सवाल हमने उठाया हमने जो बाते की उसको लेके बहुत सारी जांच आगे बढ़ रही है लोग मुझे बोलने पे रोक लगे इस तरह से हाई कोड में पी आयल भी फाइल हुआ थ हाई कोड में हमने अपना हल्प नामा दायर कर दिया है आज चाहिद उस पर सुनवाई होगी कोई क्रिमिनल प्रोसीजर चला रहा है तो यह नियालीन लड़ाई है निश्ची दुरूप से लड़ेंगे सर जा पज़दीन है आता आरोप प्रत्यरोप सुरूआ है केस तेकला साइड ला आही द्रेट्स प्रगरणाशी अनिताशी चौकशी इजिंसिस नाता है आता है वेक्तिक पातड़ी वर जात नाही है मी सुरूवती पासुन बोलतो रभीवारी पन बोल्ला होता है कि ही लड इंडनी वसूल करता है त्यांचा पाट रखन करू ने मी माक्चा रवीवारी है आवान केला होता थरी त्यानला वाचाओने साथी लोका समोरी है तस्तिल तमंग मला बोलेवा लगता है